मानिये रास्पति महद्या आपकी अनुमती हो तो समारो प्रारम किया जाए मंत्री श्री नरेंद्र दामदर्दास मोदी मैं मैं नरेंद्र दामदर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूँ की मैं वीदी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निश्चा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं संग के प्रधान मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वत और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपाद अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और वीधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं मैं नरेंद्र दामुजर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के प्रधान मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्न्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी प्रधान मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के संप्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा और प्रत्यक्ष रूप से संसुचीत या प्रकट नहीं करूँगा प्रत्यक्ष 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 रूप प्रत्यक्ष रूप केविनेट मंत्री श्री राजनात सिंग मैं राजनात सिंग इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विद्वारा स्थापित भारत के संबिर्हान के प्रती सची प्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का त्रद्धा पूर्वत और सुद्ध अंतक करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्रेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संबिर्हान और विरी के अनुसार नियायक करूंगा मैं राजनाथ सिंग इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विशार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्यांत होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक्त निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संतूशित या प्रगट नहीं करुबार श्री अमिद्शा मैं अमिद्श अनिल चंद्रशा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रती सत्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षून रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्दापुर्वक और सुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या दिवेश्ट के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विदान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं अमीत अनिल चंद्रशा इस्वर की सपट लेता हूँ कि जो विशए संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्व्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्रत्यक्स रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा प्रगट नहीं करूंगा जैराम गड़करी मैं नितीन जैराम गड़करी इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्तापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रदा और निश्टर उंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन्य रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों का श्रद्धा पुर्वक और शुद्धन तक करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपा अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नय करूंगा मैं इश्वर की शफत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे द्नाथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवा जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करता हुए कोई सम्मेक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिचित हो मैं प्रत्यक्षात्वा अप्रत्यक्षरूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा और स्ट्रेश या प्रत्यक्षण अप्रत्यक्षरूप से सब्सक्राइब। मैं जगत प्रकाश नडड़ा ईश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटा अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद अंताकरण से निर्वाहन करूंगा तता मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं जगत प्रकाश नडड़ा ईश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या वक्तियों को तब के सिवाए जब कि एक ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा श्री शिवराज सिंग चौहान मैं शिवराज सिंग चौहान इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधिद्वार इस्थापित भारत के संबिधान के प्रती सच्ची सृद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की पुरूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सृद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपार अनुराग या दुएस के बिना सभी प्रिकार के लोगों के प्रती संबिधान और विधी के अंसार नियाए करूंगा मैं सिवराज सिंग चौहान इसवर की सपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अधवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अधवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रिकट नहीं करूंगा कर दो कर दो कर दो निर्मला सीता रामन राध राध भाध लग्याच भाध दो अहां ईच्छेसा पूर्छ लग्यारोट निर्मला सीता रामन do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will finish faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Nirmala Sitaraman, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister. Thank you. Dr. Subramanyam Jayashankar I, Subramanyam Jayashankar, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Subramanyam Jayashankar, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister. Thank you very much. Shri Manohar Lal Shri Manohar Lal Shri Manohar Lal Shri Manohar Lal इश्वर की शवद लेता हूँ कि विदी द्वारास्तापेद भारत के सविधान के पती सच्ची, श्रद्धा और निष्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शर्दा पूर्वक और शुद्ध अंत्रकर्ण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं मनोहरलाल इश्वर की शप्त लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों के सम्यक निर्वहें के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा या प्रत्यक्ष रूप से स्री H.D. कौमार स्वामी करत्यक्ष करते दिए करते चर्ब ही चर्ज करते रूप से या रूप से चाथेड़ी अरदनाधनी देवेगूड़ वुमार्सवामे, भुष भाधनाधनी देवेगूटा अकपूर्सवामे, भुष बेर तुछ फिरे प्रूटा कथा एंधरी अदेज़ अपूचिजित अ इजा स्ट्थिछिजित अपूट्टुशिट इज़ अख़िए अब ऑमीज बिट है को अब प्रफ चिंश जलिफ ए जिस्था जान्स बीए डिर उनिसली टुर प्रफ टुमारा स्वामर नो यूड डुट ऑन टो थे टो जान्स बड़ा कॉम्हार ना में अट्मारा स्वामा प्रफ इचिन्वड प्रफ टी निस बीजडि मैं है ट or not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister कि अ कर दोदो कर सक दोसों जो कि ए CAP घरेक किया कि Fatima है स्रीपियू इस गोएन मैं मैं पियूश वेद्प्रकाश गोयल इश्वर के शपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के संविदान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के पती संविदान और विदी के अनुसार नियाए करूंगा मैं पियूश वेद्प्रकाश गोयल इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा और प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा स्री धर्मेंद्र प्रत्यान मैं धर्मेंद्र प्रत्यान इश्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधीत द्वारस तापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्यून रखूंगा मैं संग की मंत्री के रूप में अपने कर्तिवें का स्रद्धा पुरुबग और सुद्ध अंतकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पक्षपाद अनुराग या दोश के बिना सभी प्रकार की लोगों के प्रती संबिधान और विधी के अनुसार नय करूँगा मैं धर्मिंदर प्रधाद इस्वर की सफद लेता हूं कि जो विशेर संगह के मंतरी की रूप में मेरे विचार के लिए लाये जायेगा अथवा मुझे ज्यांत होगा उससे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबके शिवाय जबकि ऐसा मंतरी की रूप में अपने कर्टियों के संब्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिकित हो मैं प्रत्यक्ष्य अथवा और प्रत्यक्ष्य रूप में संसुचीत या प्रकट नहीं करूंगा स्री जीतन राम मांधी मैं जीतन राम मांधी सत्य निष्ठा से प्रतिक ज्यान करता हूँ कि मैं विजी द्वारा स्थापित भारत के संबिधान के प्रति सची सर्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता आग सुन रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का सर्धा पुरुवक और सुध्य अंता करन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षबात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संबिधान और बिजी के अनुशार नियाय करूँगा मैं जीतन राम मांजी सतनिस्टा से प्रतिग्यान करता हूँ कि जो भी से संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्टब्यों का समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना आप एक्षित हो मैं पर्टक्ष अथवा पर्टक्ष रूप में संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा मैं स्वारप शर्टक्ष इ्ल्पा ह 네 याराफ ब्यक्तिने थाstyर chewy च झाल नहीं करतार 199 कि वहां दोर्टक्ष अपने की अ हाउम स्वागाना का समयक URL मैं करते लिएक झाली याराफ एक्षित गरवंट्वाозя मैं समयक मैं कि शिरी राजीव रंजन सेंग मैं मैं राजीव रंजन सिंग उर्फ लालन सिंग सत्य निष्ठा से प्रतिक ज्यान करता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्छुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरधा पुरुवक और सुद्ध अंता करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपाद, अनुराग या देश के विना सभी प्रकार के लोगों के पृतिश संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं राजी वरंजन सिंग और फ्ललन सिंग सत्य निष्था से प्रतिज्ञान करता हूँ कि जो विषय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे घ्यात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के अपने करतब्यों के समयक्त निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा और प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँ स्री सर्वानन सोनोवाल है या सर्वानन ऑ्रत्यक्ष वेक्ति अप्रत्यक्ष घुटख सलव से अग्षित草 इन स्हें समयक्ष इन सोनुट different ब़ह विर and allegiance to the Constitution of India as by laws established that I will uphold the several sovereignty and integrity of India that I will faithfully and conscientiously deserve my duties as a minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear of ever affection or ill will. I, Sarvananda Sonowal, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or even to any persons or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. Majority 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 डॉक्टर विरेंद्र कुमार मैं मैं डॉक्टर विरेंद्र कुमार इस्वर की सफ़त लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्तापित मैं भारत के शंविदान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगा मैं संगे के मंतरी के रूप में अपने कतव्यों का स्रद्धा पूर्भक और सुद्ध अंताह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सवी प्रकार के लोगों के प्रती संभिदान और विदी के अनुसार नियाए करूँगा मैं डाक्तर विरेंद्र कुमार इस्वर की सफ़त लेता हूँ कि जो विशय संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षे थो मैं प्रतेक्ष अत्वा अप्रतेक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा प्रतेक्ष रूप तब करूँगा नायडू आए I Kinjarapu Ram Mohon Naidu do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the union and that I will do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear of favor, affection or ill will I Kinjarapu Ram Mohon Naidu do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person of persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister O no úa प्री प्रवड जोषी यदुड प्र liberal जोषी I I PRALHAD वंक्टेस जोषी Do share in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the union and I will do right to all manner of the people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Pralhad Venkatesh Yoshi, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or person for any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for union except may be required for the due discharge of my duties as such minister. स्री जुएल उराम मैं जुएल उराम इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्मिधान के प्रती सक्ची स्रधा और भिष्टा रखूगा, मैं भारत के प्रोभता और अखर्णता अक्ठुन रखूगा, मैं संह के बंतरी के रुप में आपने कर्तब्र का स्रधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्भाहन करूँगा, तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या जेस्क के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्मिधान और विधी के अमसार न्याय करूँगा, मैं, ऐसा करना अपिखित हो, मैं प्रतिक्ष अथवा और प्रतिक्ष रूप से संसुचित यहां प्रकट नहीं करूँगा, का रिंगा, श्री गिरीराज सेंग मैं गिरीराज से इस्वर की सबत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के शम्रिधान के परती सची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की परभुता और अखंडता अच्छुन रखूंगा मैं शंग के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सर्धा पुरवक और सुध अंतर करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपा अनुराग या दोएस के बिना सभी परकार के लोगों के परती शम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं गिरीराज सिंग इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय शंग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेच्छित हो मैं परतक्ष अत्वाव परतक्ष रूप में संसुचित या परकट नहीं करूंगा स्री अश्वनी वैष्णव मैं अश्विनी वैष्णव ईश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्था पे भारत के सम्विधान के प्रती सची शद्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता हक्षोन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्दा पूर्वक और शुद अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सम्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं अश्विनी वैशनव ईश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को सब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों के स मैं प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। स्री जो ते राजित या थे एम संधिया रूप से संसुचित या बहुत नहीं करूंगा। जोतिराजित्य मादवराव संधिय इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा। मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पूर्वक और शुद अंतकरण से निर्वाहन करूंगा। तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दुवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा। मैं जोतिरादित्या माधवराव सिंद्या इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा। अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से सनसूचित या प्रकट नह करूंगा मैं मैं गुपेंद्र यादव इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंद का अक्षन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तता मैं भय या पक्षपाद अनुराग या दुएश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं मैं भुपेंद्र यादव इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवे के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करोगा स्री गजेंद्र सिंग्ष शेखावत मैं गजेंद्र सिंग्ष शेखावत इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विदिध्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची नित्षद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखड़ता अक्षन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शद्ध अंतह करन से निर्वहन करूंगा तता मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं गजे इंद्र सिंग शेखावत इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशह संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वेन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा श्रीमती अन्न पूर्णा देवी मैं अन्न पूर्णा देवी इश्वर की सपत लेती हूँ कि मैं विजी दुवारा स्थापित भारत के सम्यदान के प्रती सची स्रद्धा और निष्टा रखूँगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षूर्ण रखूँगी मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का सद्धा पूर्वक और सुद्ध अन्तकरण से निर्वहन करूँगी तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या दोयश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति, शंविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं अनपूर्णा देवी इश्वर की सपत लेती हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी मेरे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचीत या प्रकट नहीं करूंगी स्री करें रिजजु मैं किरन रिजजु इश्वर की शफट लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थाफित भारत के सम्वीदान के प्रती सची श्रिद्दा और निष्था रखोंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अक्षोण रखोंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तिव्यों का सद्दा पुर्वक और शुद्ध अंत करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भई या पक्सपाथ अनुराग या दुएस के बीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्वीदान और विदी के अनुसार नियाई करूंगा मैं किरन रिजेजू इश्वर की शपत लेता हूं कि जो विशह संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार में लाया जाएगा अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबके ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्य तक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकत नहीं करूंगा स्री हर दिया पूरी I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. डॉक्टर मन्सुक मांडविया मैं मैं डॉक्टर मन्सुक मांडविया इश्वर की शपत लेता हूँ की मैं विधिद्वारा स्वापित भारत की सम्विधान के प्रती सच्ची सद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षोन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यो का सद्दा पुर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भई या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समीधान और विदे के अनुसार न्याई करूंगा मैं डॉक्टर मंसुक मांडविया इश्वार की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने क प्रतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप में संसू चित या प्रगट नहीं करूंगा स्रीजी इसन डेड़ि मैं गंगापुरम किशन डेड़ि इश्वर की श्यपत लेता हूं कि मैं विदिद्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रति सच्छी श्रद्धा और निश्चा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अकन्डता अक्षुन नो रखूँगा मैं संग्य के मंत्र के रूप में अपने कर्तवियं का श्रध्धा पुर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वान करूंगा थता मैं भाय या पक्षपाक अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विदि के अनसार न्याय करूंगा मैं गंगापुरं किशन रेड़ी इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्र के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों के तब के सिवाए जबकि आईसी मंत्र के रूप में अपने कर्तवयों के सम्यक निर्वयन के लिए ऐसा करना अप्रतिक्षित हो मैं प्रतिक्ष अक्वा अप्रतिक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा कि शुरीच चिराग पास्वान मैं मैं चिराग पास्वान इश्वर की शबत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापद भारत के सम्विधान तर सब्थाँ के प्रती सचिश रधा और निष्ट रखंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अख्षंड रखंगा मैं संके मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का शद्धा पूर्वत और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा तधा मैं भे या पक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं शिराग पासवान इश्वर की शबत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों के समयक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अध्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा प्रत्यक्ष रूप स्री चर पातिल है में मैं के सियाड बाडेल इसर की सपत लेता हूं कि मैं विजीद्वारा स्थापित के भारत के सविधान के बति सच्ची सद्ड और निश्टा रखूंगा मैं बारत की प्रभुता और अखन्ड़ता अक्षुन न रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तोयों का सद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वन करूंगा तता में तब या पक्षवाद अनुराग या द्रेश के बिना सभी प्रकार के मुर्व लोगों के प्रती सभीदान और विजी के अनुसार नियाई करूंगा मैं सियार पाडिल इश्वर की सब्बर लेता हूँ कि जो विश्य संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे न्यात होगा उसे किसी व्यक्टी या व्यक्टियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्दों के समयक निर्वान के लिए ऐसा करना अपिछित हो मैं प्रत्यक रत्वा और प्रत्यक रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार राव इंदर्जीत सेंग् I, I, Indrajiit Singh, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established. That I will uphold the sovereignty and integrity of India. That I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a member of the state of union. And that I will do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Indrajiit Singh, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the union, except as may be required for the due discharge of my duties as such minister of state. I, Indrajiit Singh, do swear in the name of God that I will not directly engage with you as a minister of state and as a minister of state. दॉट्टर जितेंद्र सेंग मैं दॉट्टर जितेंद्र सेंग ईश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची शद्धा और निश्चा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखड़ता अक्षुण रखूँगा मैं संग के रज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंधा करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपाथ अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं मैं डॉक्टर जीतेंद्र सिंग इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के रज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे रज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अब प्रत्यक्ष रूप से संस्यूचित या प्रकट नहीं करूंगा प्रकट रॉप बोकल का रॉप स्री अर्जूर्ण राम मेगवाल मैं अर्जुन्रा मेगवाल इस्वर की सफ़त लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के समिधान के प्रती सची सर्दा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तद्यों का सुधा पूर्वक और सुध अंत्य करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्सपाथ अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं अरजुनरा मेगवाल इस्वर की सपद लेता हूँ कि जो विशैसंग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वक्ती या वक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तिवें के सम्यक निर्वेन के लिए ऐसा करना पेक्सित हो मैं परत्यक्स अत्वाय परत्यक्स रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा श्री प्रताप राव गनपत राव जाधव मैं मैं प्रताप राव गनपत राव जाधव इश्वर की शपत लेता हूं की मैं विधी द्वारा स्तापीद भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन्य रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने करतोयों का श्रद्दा प्रुवक और शुद्द अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं प्रताप्राव गनपत्राव जाधव इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशेश संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएंगा अथवा मुझे द्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तबके सिवाय जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने करतों के सम्यक नियर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्शित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रुस्ते संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा कर्ण्वा भाद रुन या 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 योडि meters करे फवार आजम आजो आजिए जारिगविए क्वेश्टघार सच्टुछी नचेश दो निर्टारिश नचेशन का तरिजी रुडीर नांज था रुम आजिएट नेखिए।िजए टुव एक पूलिटी फूलिए प्टुछी, नचेशन के रिछिए नुटिखिशन I? I, Jain Chaudhary, I do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Congratulations. और भी आपता हुआता है कि राज्य मंत्री श्री जितिन प्रसाद मैं मैं जितिन प्रसाद ईश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विदान के प्रती शाची श्रद्धा और निश्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखुंता अच्छुन रखूंगा मैं संग के राज्मंती के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पूर्वत और शुद्ध अंद्रकरण से निर्भन करूंगा तता मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं जितन प्रसाद ईश्वर की शपत लेता हूं कि जो विशेश संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्त अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संच्युतित या प्रकट नहीं करूंगा श्री श्रीपाद येशो नाइक मैं श्रीपाद येशो नाइक इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधीद्वार अस्तापित मैं भारत के सवीधान के प्रती सची शद्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभता और अखंड़त आख्शूंट रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने करतेयों का सद्धा पुर्वत और शुद्ध अंतकर्ण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या अध्रेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विदी के अनुसार नयाई मैं मैं स्रीपाद्यसवनाई इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्यात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब के सिवाए जबकि आईशे राज्यमंत्री के के लिए ऐसा करना प्यक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँ श्री पंकज चौदरी मैं मैं पंकत चोधरी इस वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के सम्मिदान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्टा रखोंगा मैं भारत की प्रवता और खंटा अच्छोड रखोंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने करवत्तों का सद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतख करण से निर्वान करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्मिदान और विदी के अनुशार नयाय करूँगा मैं मैं पंकर चोद्री इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहसंगत के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतवों के समयट निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं परतच अत्वा अपरतच चुरूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा कि श्रीक कृष्ण पाल मैं कृष्ण पाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापित भारत के सिधान के पिरती सच्ची सिर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अक्षुन रखूँगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों का सरदा पूर्वत और सुद अंतकरण से निर्वेहन करूँगा तदह मैं भेह या पक्षपाप अनुराग या द्वेश के बिना सभी परकार के लोगों के पिरती सविधान और विधी के नुसार न्याय करूँगा मैं तिर्शनपाल इस वर की सपत लेता हूँ कि जो विशे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवा जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने कत्व्यों के समयक निर्वेन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं पर्तेक्ष रूप से संसुचित या परकट नहीं करूँगा. श्री रामदास अथावले मैं रामदास अठोले सत्य निष्टा से प्रदित निया करला हूँ की, मैं विदीद्वारा स्तापीत भारत के सविधान के प्रदित, सची स्रद्धा और निष्टा रुखूंगा. मैं भारत की प्रभूता और अकंड़ता अक्षुन में रखूंगा. मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तोयों का स्रद्धा पूर्वों का और शुद्ध अंतकरन से निरोहन करूंगा. सता मैं भाय या पक्षपा अनुराग या अध्वेश के बीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवगी दाना और विदी के अनुसार म्याय करूंगा. मैं मैं रामदात अठोले सक्के निष्टा से प्रतीवन्या करता हूँ कि जो इसे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथुआ मुझे नियात होगा. उसे किसी वेक्तिया के त्यों को सब की सिवाए अब की आइसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्थुगन के सम्यक निर्वन के लिए आइसा करना पिक्षित हो मैं प्रतेक्षा तो आप्रतेक्षे रूप से समसुची या प्रकट नहीं करूंगा. श्री रामनाथ थाकुर्थ मैं रामनाथ थाकुर्थ इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थाफित भारत के समध्यान के प्रती सच्ची सर्धा और निस्था रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अठ्षुन रखूंगा. मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तबू का सुलधा प्रुवक्त और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा. तो था मैं भै या पक्षपाद, अनुराग या दोईस के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और वीधी के अंसार नयाय करूंगा. मैं रामना ठाकूर इस्वा की सपत लेता हूँ कि जो भी से संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवा जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने अथवा आप्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा स्री निद्यानन राए मैं लिद्यानन राए इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा अस्थापित भारत के समिधान के प्रती सची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की पभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग की राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक्त और सुध अंताकरन से निर्भवन करूंगा तथा मैं भै या पक्सपाद अनुराग या दोईश के बिना किसी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और दिधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं नित्यानंद्राए इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशैस संग की राजमंत्री के रूप में मिरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्ती या बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयक निरवहन के लिए ऐसा करना अपिच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा और प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा प्रत्यक्ष अधार्ब्स बढ़ति जब्से हो। झाल रहाए हो। भ्रूंट जबस्देद草 के मैं प्रत्यक्ष ओत्यक्ष प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष फंशर्व। श्रीमती अनुप्रिया पटेल मैं अनुप्रिया पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारक के सम्विधान के प्रति सची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारक की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूँगी तथा मैं भे या पक्षपा अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूँगी मैं अनुप्रिया पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि जो विशे संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगे स्री वी सोमन्ना आए आए वी स्वामना बोस्टे इन अमगाद अ एंध एंग एलिए टूज अ यंज sulphर अविटे इन एलिए इन विटन टो इंट स टुट इंट विड इंग इंग प्राइब सोफिट्ट इंग जो एंग टाइस्ट अव भी स्वार्ट इस टूजिसे एंग इंग पाैं तुट I will faithful and consistently discharge my duty as a Minister of State for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear and favor, affection in our ill-will. I, I wish, Swamana, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any manner which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, and accept as may be required for the, for the due discharge of my duties as a Minister of State. Dr. Chandrasekhar Pema Sani. I, Dr. Pema Sani Chandrasekhar, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India, as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill-will. I, I, Dr. Pema Sani Chandrasekhar, do solemnly affirm that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Professor S.P. Singh Bagheel. Dr. Sani Chandrasekhar, do solemnly affirm that I will bear for the consideration of the पुर्वग और सुध्ध अंताकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधी के अमसार नियाई करूंगा मैं प्रोफेसर S.P. सिंग बगे ईश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबके सिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप के लिए ऐसा करना अपेच्चत हो मैं प्रतक्ष अत्वा प्रतक्ष रूप से संचुचित या फ्रकट नहीं करूंगा सुस्री शोबा करन लाजे मैं शोबा करन लाजे ईश्वर की शपत लेती हूंगी मैं विदी ध्वारत सापित भारत के सविदान के प्रती सच्ची शद्दा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत के प्रभुता और अकंडत का अक्षन रखूंगी मैं संग का राज्ज का मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का शद्धा पूरक और शुद्दा अंतकरन से निरुहन करूंगी तता मैं बह्या और या पक्षपत अनुराग या ध्वेश के बिना सभी प्रखार के लोगों की प्रती सविधान और विदी के अनुसार नियाई करूंगी मैं शुबा करमलाजे इश्वर की शपत लेती हूं की जो विशय संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाई जबकि मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सम्यक निरुआन के लिए ऐसे करना अप्रत्यक्ष रूप से संसुजित या प्रकट नहीं करूंगी श्री कीरती वर्धन सेंग मैं मैं किरती वर्धन सेंग इश्वर की सपत लेता हूं कि मैं में विद्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सची शद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभता और अकंड़ता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राजबंत्री के रूप में अपने कर्तमियों का सद्धा पूर्वत और शुद अंत्रकरन से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विद्ध के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं कीर्थी वर्दन सेंग इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राजबंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ष या व्यक्षियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंती के रूप में अपने कर्वधियों के समया निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुतित या प्रकट नहीं करूंगा श्री बी एल वर्मा मैं बी एल वर्मा इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के संविधान के प्रती सची श्रद्धा और निश्ठा रखुआ मैं भारत की प्रवता और अखंडता आक्षुन रखुआ मैं संगा के राजिमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का श्रदा पुरुवत और सुद्ध अंताकरण से निर्वान करूआ तथा में भे या प्रक्षपात अनुराग या अद्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों की प्रती संविधान और विदी के अनुसार नियाए करूआ ने बियल वर्मा इसवर की सफ़त लेता हूँ कि जो विशये संगा के राजिमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब के ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतबियों के समयक नर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षत हो, मैं अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूगा। स्री शांतनू ठाग। स्री शांतनू धद्कूर। झाल्ब अज़ गॉड गखत्त रिवा ने अगोर फ़ तो ऑन अजय रिल्ट कुछित अज़ु जडिक अज़ रिज़ का ज़ फिल्ट मेंद चरांट में प्रवा प्रडर्ण बैंसी अज़ ज़िलख फिल्ट स्क्राइब कीज़ दिखेजिक रे संजव लिगोडाऱ् च्छि with Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Shantanu Thakur, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Sri Suresh Gopi Sri Suresh Gopi I, Sri Suresh Gopi, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Sri Suresh Gopi, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. Congratulations. Dr. L. Murugan Dr. L. Murugan I, Dr. L. Murugan, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Dr. L. Murugan, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. Thank you. Sri Ajay Tamta मैं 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 आज़यतम्ता इस तौर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस Oui passion भारत के सम्मिदान के प्रती सच्ची सर्दा और निस्टा रखूंगा मैं भारत की परभूता और अक्षुनदता अक्षून लखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सर्दापुनुवक सुद्ध अंतरकरण से निर्वहन करूँगा तथा मैं है या पक्सपात अनुराग या देश के बिना सभी परकार के लोगों के परती सम्मिधान और विदी के अनुसार नियायक करूँगा अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्सित हो मैं परत्यक्स अथ्वा अपरत्यक्स रूप से संसुचित या परकट नहीं करूँगा श्री बंदी संजे कुमार मैं बंदी संजे कुमार इश्वर की शिपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारस तापित भारत के सम्मिधान के प्रती सच्ची सद्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अकनता अक्षुन रखूँगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव योंका सद्धा पुर्वक और शुद्ध अंतक करने से निर्वान करूँगा तदा मैं बै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रगार के लोगों के पती संविदान और विद्धी के अंसार न्याय करूँगा मैं बंडी संजे कुमार इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए राय लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से समसोशित या प्रकट नहीं करूंगा. मैं कमलेश पास्वान इस वर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्ताफित भारत के समिरान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रदुता और अखंड़ता अच्छू रखूंगा. मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पुर्वा को सुद्ध अंत्र करण से निर्वन करूंगा. था मैं भैत था पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिरान और विदी के अनुसार निया करूंगा. मैं कमलेश पासवान इस वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वैक्ति या वैक्तियों को, तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने क कर्तब्यों के सम्वैक निर्वहन के लिए ऐसा करना आप एक चीत हो, मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संचुतित या प्रकट नहीं करूंगा श्री भागिरत चौदरी मैं भागिरत चौदरी इस्वर की सपत लेता हूं की, मैं विधी द्वारा अस्तापित भारत के सुनिधान के प्रती सच्ची सर्दार और निश्चा रखूंगा मैं भागिरत चौदरी इस्वर की सपत लेता हूं की, जो विषय संग के राज्य मंत्री के रूप मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, तुआ मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सुआई जबकि ऐसे राजी मंत्री के रूप में अपने कर्टियों के सम्यक निर्वन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं पर्त्रक्ष रूप से संसुचित या परकड नहीं करूगा श्री सतीष चंद्र डूबे मैं सतीष चंद्र डूबे इस्वर का सफत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा अस्थाफित भारत के सम्यधान के परती सच्ची सर्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्छोन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्थब्यों का सर्धा प्रुबक्त शुद्ध अंतह क्राण से निर्वाहान करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दुवेश के बिना सभी प्रकाहर के लोगों के परती सम्यधान और विधी के हमसार न्याय करूँगा मैं सतीश चंद्रदुवे इस्वार का सफ़त लेता हूँ कि जो विशाय संग के राजमंत्री के रूप में मेरे बिचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसके उसे किसी बेक्ती या बेक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों का शम्यांक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं परतच अथवा अपरतच रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूगा या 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 यिए स्री संजय सेट मैं संजय सेट इश्वर की सपद लेता हूँ कि मैं वीधी द्वारा इस्थापित भारत के सर्विधान किरपती सच्ची सद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता को अर्थन रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्टब्लों का सद्धा पूर्वक और सुध अंतकरण से निर्वन करूंगा तथा मैं भाय या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं संजसेट इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राजमंत्री की रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे राजमंत्री की रूप में अपने कर्तवयों के सम्वयाख निर्वहन के लिए ऐसा करना पेचित हो मैं प्रतच अत्वा अप्रतच रूप से संसूचित या प्रकट नहीं प्रतच अत्वा प्रतच रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूगी स्री सुकान्त मजूम्दार I, Shukanto Moojimdar, do say in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will afford the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Shukanto Majumdar, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Shremati Savitri Thakur Shremati Savitri Thakur Shremati Savitri Thakur मैं संग्र के राज्यमंत्री के रूप में करतव्यों का सद्धा पुर्वक अंतक्रण से दिर्भन करूंगी तथा मैं भई या पक्षपात के अनुरग देश या विना प्रकार के लोगों के प्रती सविदान इधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं सावित्री ठापूर इस्वर की सपत लेती हूँ कि जो इसे संग्र के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब एसे राज्यमंत्री के रूप में मैं अपने करतबे का समीक निर्भन के लिए एसे अफेच्चीत तो मैं प्रतेख अत्वा आप प्रतेख रूप से समचीत या प्रकट हूँगी श्री तोखन साहू मैं तोखन साहू इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वरा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अकंड़ता अक्छूड रखूंगा मैं संग के राज्यमंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पुर्वक और सुद्ध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं तो खंसा हूँ इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो विषय संग के राज्यमंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाए जबकि एसे राज्यमंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वान के लिए एसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रुप से संसुचीत या प्रगाट नहीं करूंगा श्री राज भूशन चौदरी मैं डॉक्टर राज भूशन चौदरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अच्छून रखूंगा मैं संग के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सरधा प्रुबक और सुध अंतह करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या दुएस के बिना सभी प्रकार के लोगों के परती संविधान और बिधी के अनुशार नियाई करूंगा मैं मैं डॉक्टर गुशन चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी से संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बैक्टी या बैक्टियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने करतब्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपैक्षित हो मैं परत्यक्ष अथवा और परत्यक्ष रूप से संसूचित या परकट नहीं करूंगा स्री भूपति राजु श्री निवास वर्मा मैं भूपति राजु श्री निवास वर्मा येश्वर की श्यपत लाता हूं कि मैं विदीद्वारा स्थापित बारत के संविधान के प्रती सची श्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं बारत की प्रभूता और अकंडता अक्षिन रखूंगा मैं सांग के राजमेंद्र के रूप में अपने कातोवियं का शद्दा पौवक और सुद्ध अंथकरन से निरहन करूंगा तदा मैं बाई या पक्षपात अनुरोग या द्वेश के बिना सबी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विदी के अनुसार नाय करूंगा मैं बोप्तराज सीनुवास वर्मा एश्वर की शपत लाता हूँ कि जो विशेई सांग के राजमेंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ती या विक्तियों को तबके सिवाई जबकि ऐसे राजमेंटरी के रूप में अपने काक्तोवियं के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हूँ मैं प्रत्यक्षा अत्वा अप्रत्यक्षे रूप से सम्सुचित या प्रकट नहीं करूँगा कि अधायो प्रसका अप्रुणी के सम्सुचित यालemor प्रुणी याभीक्षी रुप जात्वा अत्यक्षीत हूँ कि अ気 Bowman प्रत्यक्षा इखिते के सम्सुचिति याजमें प्रुणी विवग्यमें प्रत्यक्षी ग Спасिको कि स्री हर्श मलोत्रा मैं हर्श मलोत्रा इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापेत भारत के समिधान के प्रती सच्ची शद्दा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शद्दा पूर्वत और शुद्ध अन्ताकरण से निर्वान करूंगा तता मैं भै और पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं हर्श मलोत्रा इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के समयक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं पृत्यक्ष अत्वा अपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा झाल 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 श्रीमती नीमुबेन जेन्ति भाई भामडिया मैं मैं नीमुबेन भामडिया इश्वर की सपत लेती हूँ कि मैं विदीद्वारा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षून रखूंगी मैं संके राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यो का सद्धा पुर्वग और शुद्ध अंतर करण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भाय या प्रक्षपात अनुराग या देश-देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विदी के अनुसार न्याई करूंगी मैं निमूबेन मामणिया इश्वर की सपत लेती हूँ की जो विशाई संके राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अत्वा मुझे गनात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तिओ को तब के सिवाए जवकी एसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतवियों के विचार करना अपेक्सित हो में प्रत्यक्स अत्वा आप्रत्यक्स रूप से संसुचीत या प्रगर्ट नहीं करूंगी पूरो मुंचिशवाद पूरो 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 पूरो